इजराइल का भीषण हमला नहीं रोक पाया s400। दुनिया हैरान कि ये कैसे हो गया। चीन और भारत दोनों परेशान। s400 की आशंकाओं ने घेरा शक्तिशाली देशों को। दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। दोस्तों, आज जो हुआ है ना, वो सुन आप चौंकने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, इजराइल ने वो कर दिया है जिसका ख्वाब अमेरिका और यूरोप के 28 देश देखते हैं। जी हाँ, पहली बार Israeli वायुसेना ने s400 की सुरक्षा को भेद कर इतना ज़बरदस्त हमला किया है कि हमले जहां हुए हैं ना, वहां चार दिनों तक आग नहीं बुझाई गई और वहां से धुआं अब तक निकल रहा है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं सीरिया की, जिसे लताकिया के नाम से भी जाना जाता है। अब दोस्तों सुनिए, हम आगे आपसे क्या कह रहे हैं। ये लताकिया पोर्ट न सिर्फ सीरिया के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, बल्कि रूसी सेना के लिए भी ये पोर्ट बहुत अधिक इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस लताकिया पोर्ट के बराबर में रूसी सेना का सबसे बड़ा सैन्य अड्डा मौजूद है। और दोस्तों, वहाँ पर रूसी सेना की बहुत ही हेवी प्रेजेंस है और इस सैन्य अड्डे का इस्तेमाल रूसी सेना भी बड़े लेवल पर करती है अपना सैन्य बेस चलाने के लिए। वहीं दोस्तों, सीरिया के अंदर जितना भी माल इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है, उसका बहुत ही बड़ा हिस्सा इसी लताकिया पोर्ट के जरिए किया जाता है। परंतु वहीं इजराइल आरोप ये लगाता है कि ईरान इसी पोर्ट के जरिए हिजबुल्लाह को बड़े लेवल पर हथियार देता है। चलिए इसको जरा हम आपको आसान भाषा में समझाते हैं। दोस्तों, इसका अर्थ ये हुआ कि इस लताकिया पोर्ट पर हथियार पहुंचते हैं ईरान से, फिर वहां से सीरिया के अंदर जाते हैं, फिर वहां से लेबनान में हिजबुल्लाह को सप्लाई किए जाते हैं। यानी कि ये इजराइल के खिलाफ आतंकी समूहों का एक सप्लाई चेन नेटवर्क है। और दोस्तों, इसीलिए आपको याद होगा कि अब से छः सात महीने पहले एक खबर आई थी कि इजराइल ने इसी लताकिया पोर्ट पर एक अटैक किया था। दोस्तों, उस वक्त यह अटैक ज़्यादा बड़ा नहीं था, मात्र एक छोटा सा अटैक था। लेकिन उसके बाद रूस यहाँ पर सतर्क हो गया था और रूस से उसने डिफेंस सिस्टम मंगवा लिए थे और इसी लताकिया पोर्ट के एकदम बगल में s400 की पूरी बटालियन तैनात कर दी गई थी। अब दोस्तों, इस तैनाती के बाद Israeli वायुसेना के लिए लताकिया पर हमला करना बहुत ही मुश्किल था। लेकिन आप सभी लोग ये जानते हैं कि इजराइल कितना ज़िद्दी देश है। अगर वो कुछ करने पे आ जाए तो वो अमेरिका तक की नहीं सुनता, वो अपनी ही करता रहता है। और यहाँ पर भी वही हुआ। अब से कुछ दिनों पहले लताकिया के स्पोर्ट पर Israeli सेना ने जबरदस्त अटैक किया और दोस्तों, वो अटैक इतना खतरनाक था कि तीन दिनों तक तो सीरिया और रूस मिलकर आग ही नहीं बुझा पाए। और दोस्तों, अब तक ये माजरा है कि अब भी स्पोर्ट से धुआं बराबर निकल रहा है। और आपको हम ये बता दें कि अटैक इसीलिए भी इतना खतरनाक था क्योंकि इसे Israeli लड़ाकू विमानों ने क्रूज मिसाइलों से हमला करके किया था। और पैच। और जब ये हमला हो गया ना, उसके बाद किसी ने भी एक दो दिनों तक तो ध्यान ही नहीं दिया। सबने सोचा कि इसराइल तो सीरिया के अंदर अटैक करता ही रहता है, लेकिन अचानक से सबके दिमाग की घंटी बजी कि लताकिया पोर्ट के पास तो s400 मौजूद है और s400 के होते हुए कोई लड़ाकू विमान इतना करीब आ जाए ये तो असंभव है। और इतना ही नहीं, करीब आकर वो क्रूज मिसाइलें छोड़ दें, ये मानने वाली बात तो है ही नहीं। अब हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, जरा सुनिए दोस्तों। ये जो s400 है ना, इसे इस हिसाब से बनाया गया है कि ये तो लड़ाकू विमानों को भी गिरा सकता है और क्रूज मिसाइल को भी मारकर गिरा सकता है। तो ये संभव कैसे हुआ? तो दोस्तों इस पर कुछ रिपोर्ट्स ये आई कि यहाँ पर इजराइल ने खास टैक्टिक्स इस्तेमाल करी। दरअसल 2018 में, अब से तीन साल पहले, इसी लताकिया पोर्ट पर रूसी वायुसेना का एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट उतर रहा था जो सैनिकों को लेकर आ रहा था रूस से। अब वहां पर s400 तैनात था और उसने सोचा कि ये Israeli वायुसेना का विमान है और s400 ने उसी समय रूसी वायुसेना के उसी ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट को मारकर गिरा दिया, जिसमें बहुत सारे रूसी सैनिक मारे गए और उस वक्त रूस को बहुत नुकसान हुआ था। और दोस्तों उसी समय रूस ने इस लताकिया पोर्ट के पास से s400 को भी हटा लिया था। लेकिन जब दोबारा तैनात किया अब से बस कुछ महीने पहले, तो ये तय किया कि रूसी वायुसेना का कोई यहाँ पर विमान उतरा करेगा तो उस समय हम हमला नहीं करेंगे। तो दोस्तों अब एक्सपर्ट्स इस पर ये कह रहे हैं कि इसी विंडो को उपयोग किया Israeli वायुसेना ने। लेकिन दोस्तों आपको हम ये बता दें कि यहाँ पर बहुत ही अहम सवाल अब ये उठता है कि s400 की कैपेबिलिटी बहुत अधिक है। वो इस बात को समझ सकता है कि खुद का विमान कौन सा है और दुश्मन का कौन सा है, यानी उसमें अपने विमान दुश्मन के विमान में अंतर करने की क्षमता है। और दोस्तों दूसरा सवाल ये उठता है कि अगर इतना बड़ा हमला किया गया तो एक लड़ाकू विमान इतना नुकसान तो नहीं कर सकता, कम से कम पाँच से लेकर दस तो भेजे ही होंगे। लेकिन दूसरी तरफ रूस का एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट आ रहा था। पहली बात तो ये कि जो रडार सिस्टम होता है ना, वो कितना भी घटिया क्वालिटी का हो, वो ये तो बता ही देता है कि ये ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है या लड़ाकू विमान है, क्योंकि ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट रडार पर बड़ा दिखता है और लड़ाकू विमान छोटा दिखता है। दोस्तों ये जो फर्क होता है ना, इसे कोई भी बता सकता है। और s400 में आप आउट नंबर भी नहीं कर सकते। ये 10 की जगह 30 लड़ाकू विमान भी भेजे होते ना तो s400 उन्हें भी संभाल ले जाता, क्योंकि एस के पैच, क्योंकि एक के साथ ये 70 से ज़्यादा लड़ाकू विमान ये ट्रैक कर सकता है। तो ये हमला हो कैसे गया, इस बात का प्रॉपर जवाब अब तक नहीं मिल पाया है। वहीं भारत, चीन, अमेरिका और इनके अलावा पाकिस्तान जैसे देश के लिए ये पूरा मामला एक केस स्टडी बन चुका है, क्योंकि दोस्तों जिनके पास ये s400 है, यानी कि भारत और चीन, ये दोनों ही देश सोच रहे हैं कि s400 की सुरक्षा ब्रीच कैसे हो गई। वहीं बाकी जो देश हैं जैसे कि अमेरिका, पाकिस्तान और चीन, वो ये सोच रहे हैं कि इसराइल ने ये कर कैसे दिया और हम इसे कैसे कर सकते हैं, यानी कि हर किसी के लिए इस हमले में कुछ न कुछ मौजूद है। दोस्तों, s400 पे ये खबर काफ़ी अहम है क्योंकि इंडिया इस खतरनाक हथियार को रूस से खरीद रहा है और इस हथियार के बारे में एक एक चीज़ की जानकारी होना बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि दुश्मन बिल्कुल हमारे सामने खड़ा है और हम इस वक्त कोई रिस्क नहीं ले सकते हैं। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हाँ, इस बारे में आप क्या सोचते हैं ये भी हमें कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। आपको क्या लगता है कि इजराइल ने यह हमला कैसे कर दिया? आपको क्या लगता है कि s400 जैसे खतरनाक विमान को ब्रीच कैसे किया गया? आप हमें अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे ऐसे ही धमाकेदार वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।